नवश्कार्ट अलगलग राज्यों के मानिय शिक्षामंत्रिगाण, राष्ट्रिय शिक्षानिति के प्रारूप को तयार करने वाली समितिक अध्यक्ष, ड.कस्तूरी रंगन जी, उनकी टीम के सभी मानिय सम्मानित सदस्यगाण, पूरे देश से हमारे साथ मोजूत, सभी विद्वान, प्र प्राचार्यगाण, शिक्षगाण और प्यारे विद्यार्थियों, मैं सबसे पहले राष्ट्रिय पुरस्कार प्राप्त करने वाले हमारे सिक्षकों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ. आप सभी ने कठीन समय में देश में सिक्षा के लिए, विद्यार्थियों के भविश्य के लिए, जो एक निष्ट प्रयास किया है, योगदान दिया है, वो अतुल्निय है, सरानिय है. इस कारिकम में हमारे जो विद्यार्थी उपस्तित है, मैं उनके भी चहरे स्क्रीन पर देख रहा हूँ. देड़ दो सालों में पहली बार ये अलग सी चमक आपके चहरों पर दिख रही है. ये चमक संभवत है, स्कूल्स खुलने की लगती है, लंबे समय बाद स्कूल जाना, दोस्तों से मिलना, प्लास में पढ़ाई करना, इसका आनंद ही कुछ और होता है. लेकिन उत्सा के साथ साथ कोरोना नियमों का पालन भी हम सब को आपको भी पूरी कड़ाई से करना है. साथियों, आज सिक्षक परव के अवसर पर अनेक नई योजनाओं का प्रारम हुआ है. और अभी हमने एक छोटी सी फिल्म के द्वारा इन सभी योजनाओं के विशे में जानकारी प्राप्त की. यह इनिस्टेटिव इसलिए भी अहम है क्योंकि देश अभी आजादी का अमरुत महुत्सव मना रहा है. आजादी के सो वर्ष होने पर भारत कैसा होगा इसके लिए आज भारत नए संकल्प ले रहा है. आज जो योजनाओं शुरू ही हैं वो बविश्च के भारत को आकार देने में एहम भूमिका निभाएगी. आज विद्यान जली 2.0, निष्ठा 3.0, टॉकिंग बुक्स और ULD बेस ISL डिक्ष्णेरी जैसे नए प्रोग्रेम्स और व्यवस्ताएं लॉंच की गई है. स्कूल क्वालिटी एसेस्मेंट एंड एश्वरंस फेवर्क यानी SQAAF जैसी आधिनिक शुरुवात भी हुई है. मुझे पूरा भरोसा है कि ये न केवल हमारे एजुकेर्शन सिस्टिम को ग्लोबली कॉम्पिटेटिव बनाएगी, बल्कि हमारे युवाओं को भी फ्यूचर रेडी बनाने में बहुत मदद करेगी. साथियों, इस कोरोना काल में आप सभी दिखा चुके हैं कि हमारी सिक्षा व्यवस्था का सामर्थ कितना ज्यादा है. चुनोतियां अनेक थी, लेकिन आप सभी ने उन चुनोतियों को तेजी से समाधान भी किया. ओनलाइन क्लासिज, ग्रूप वीडियो कॉल, ओनलाइन प्रोजेक्ट्स, ओनलाइन एक्जाम, पहले एश्य सब्द भी बहुत लोगों ने सुने ही नहीं से, लेकिन हमारे टीचर्स ने, पैरेंट्स ने, हमारी युवाओं ने, इने सहस्ता से दैनीक जीवन का हिस्सा बना दिया. साथियों, अब समय हैं कि हम अपनी इन ख्षमताओं को आगे बढ़ाएं, हमने इस मुश्किल समय में जो कुछ सीखा है, उसे एक नई दिशा दे. सवभाग्य से, आज एक और देश के पास बढ़लाव का बातावरन है, तो साथ ही नई राष्ट्रिय शिक्षा निती जैसी आधुनिक और फिचरिस्टिक पालिसी भी है. इसलिए, पिछले कुछ समय से, देश लगातार, एजुकेशन सेक्टर में एक के बाद एक नए निनने ले रहा है, एक ट्रांस्फरमेशन होते देख रहा है, और इसके पीछे, जो सबसे बड़ी शक्ती है, उस और मैं आप सभी विद्वानों का ध्यान आकर्षित करना चा आता हूँ, यह अभ्यान केवल पॉलिसी बेज नहीं है, बलकि पार्टी सिपेशन बेज है, एनि पी के फर्मुलेशन से लेकर, इंप्लिमेंटेशन तक, हर स्तर पर, एकेडेमिशन का, एक्सपर्स का, टीचर्स का, सबका योगदान रहा है, आप सभी इसके लिए प्रसुंशा के प्रात्र है, अब हमें इस भागीदारी को, एक नए स्तर तक लेकर जाना है, हमें इसमें समाज को भी जोड़ना है, साथियों, हमारे यहां कहा गया है, वये कृते वर्दते एव, नित्यम विद्या धनम, सर्वधन प्रधानम, अर्थात, विद्या सभी संपदाव में, सभी संपतियों में, सबसे बड़ी संपति हैं, क्योंकि विद्या ही ऐसा धन है, जो दूसरों को देने से, दान करने से बढ़ती हैं, विद्या का दान, शिक्षा देने वाले के जीवन में भी बहुत बड़ा परिवर्तन लाता है, इस कारकम में जुड़े, आप सभी शिक्षकों ने भी, रुदे से ये मैसूस किया होगा, किसी को कुछ नया सिखा देने का जो सुख और संतोस होता है, वो अलग ही होता है, विद्यान जली 2.0, इसी पुरातन परंपरा को, अब एक नए कलेवर में मजबूत करेगी, कि देश ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के साथ, सबका प्रयास का जो संकल्प लिया है, विद्यान जली 2.0, उसके लिए एक बहुत ही जीवन प्लेटफॉर्म की तरह है, वाइबरन प्लेटफॉर्म की तरह है, इसमें हमारे समाज को हमारे प्राइबेट सेक्टर को आगे आना है और सरकारी स्कूलों में सुक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने में अपना योगदान देना है साथियों अनादी काल से भारत में समाज की सामुहिक शक्ति पर भरोसा किया गया है ये अर्से तक हमारी सामाजिक परंपरा का हिस्सा रहा है जब समाज मिलकर कुछ करता है तो इच्छीत परणाम अवश्य मिलते हैं और आपने ये देखा होगा और देखा है कि बिते कुछ वर्षों में जन भागीदारी अब फिर भारत का नेशनल करेक्टर बनता जा रहा है पिछले छे साथ वर्षों में जन भागीदारी की ताकत से भारत में ऐसे ऐसे कार्य हुए हैं जिनकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था चाहे स्वच्चता अंदोलन हो गीवीट अपकी स्पिरीट से हर गरीब के घर में गैस का कनेक्शन पहुचाना हो गरीबों को डिजिटल लेंदेन सिखाना हो हर छेत्र में भारत की प्रगति ने जन भागीदार से उर्जा पाई है अब विद्यान जली भी इसी कड़ी में एक सुनहरा अध्याय बनने जा रही है विद्यान जली देश के हर नागरिक के लिए आहवान है कि वो इसमें भागीदार बने देश के भविश को घणने में अपनी सक्रिय भूमी का निभाएं दो कदम आगे आएं आप एक एंजीनियर हो सकते हैं एक डॉक्टर हो सकते हैं एक रिसर्च सैंटीस हो सकते हैं आप कहीं I.S. officer बन करके कहीं collector के रूपे कहीं काम करते हो, फिर भी आप किसी school में जाकर बच्चों को कितना कुछ सिखा सकते हैं, आपके जरिये उन बच्चों को जो सीखने को मिलेगा, उससे उनके सपनों को नई दिशा मिल सकती हैं. आप और हम ऐसे कितने ही लोगों के बारे में जानते हैं, जो ऐसा कर भी रहे हैं, कोई bank का retired manager है, लेकिन उत्राखंड में दूर दराज पहड़ी ख्षेत्रों के स्कूलों में बच्चों को पढ़ा रहा है, निवृत्ति के बाद कोई medical field से जुड़ा है, लेकिन गरीब को online classes दे रहा है, उनके लिए संसाधन उपलब्द करवा रहा है, यानि आप चाहे समाज में किसी भी भूमिका में हो, सफलता की किसी भी सीड़ी पर हो, युवाओं के भविश्य निर्माण में आपकी भूमिका भी है और भागीदारी भी है, अभी हाली में संपन्द हुए, टोक्यो अलेम्पिक और परा अलेम्पिक में हमारे खिलाडियों ने शांदार प्रसेशन किया है, हमारे युवा इन से कितना प्रेरित हुए है, मैंने अपने खिलाडियों से अनुरोत किया है कि आजादि के अमरित महुतसव के उसर पर हर खिलाडी कम से कम पचचतर स्कुलों में जाएं, मुझे खुशी है कि इन खिलाडियों ने मेरी बात को स्विकार किया है, और मैं सभी मान्य शिक्षक गन से कहूंगा, आचारिय गन से कहूंगा, कि आप अपने इलाके में इन खिलाडियों से संपर किजिये, उनको अपनी स्कूल में बुलाइए, बच्चों के साथ उनका समवात करवाईए, तिकि इससे हमारे स्टूडंस को कितनी प्रेणा मिलेगी, कितने प्रतिभावान स्टूडंस को खेलों में आगे जाने का मिलेगा साथियों आज एक और महत्वपुन शुरुआत स्कूल क्वालिटी एसेस्मेंट एंड एश्यरंस फ्रेमवर्ग यानि एस्क्यू एए एप के माद्यम से भी हो रही है अभी तक देश में हमारे स्कूलों के लिए एजुकेशन के लिए कोई एक कॉमन साइन्टिफिक फ्रेमवर्ग ही नहीं था कॉमन फ्रेमवर्ग के बिना सिक्षा के सभू पहलूओं जैसे की करिकुलम पेड़ागौजी एसेस्मेंट इंफासेक्शर इंक्लूजिव प्रक्टिसीज और गवर्नन्स प्रोसेसिस इन सभी के लिए स्टेंडर्ड बनाना मुश्किल होता था इससे देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग स्कूलों में स्टूडेंस को सिक्षा में और समानता का सिकार होना पड़ता है लेकिन SQAF अब इस खाई को पाटने का काम करेगा इसकी सबसे बड़ी खुबी है कि इस फ्रेमपर्क में अपनी जरूरत के हिसाब से बड़लाव करने की फ्लेक्सिबिलिटी भी राज्य के पास होगी स्कूल्स भी इसके आधार पर अपना मुल्यांकन खुद ही कर सकेगे इसके आधार पर स्कूलों को एक ट्रांस्फर्मेशनल चेंज के लिए प्रोत्साहिद भी किया जा सकेगा साथियों शिक्षा में असमानता को खत्म करके उसे आधुनिक बणाने में नेशनल डिजिटल एजुकेशनल आर्किटेक्ट्चर यानि एन डियर की भी बड़ी भूमिका होने वाली है जैसे यूपी आई इंटरफेस नहीं बैंकिंग सेक्टर को रिवर्शनलाइज कर दिया है वैसे ही एन डियर सभी अकडेमिक एक्टिविटीज के बीश एक सूपर कनेक का काम करेगा एक स्कूल से दूसरे स्कूल में जाना हो या हायर एजुकेशन में एड्मिशन मल्टिपल एंट्री एक्जिट की ववस्ता हो या एकडेमिक क्रेडिट बैंक और छात्रों की स्किल्स का रेकॉर्ड सब कुछ एन डियर के जरिये आसानी से उपलग्द होगा ये सभी ट्रांसफर्मेशन हमारे न्यू एज एजुकेशन का चहरा भी बनेंगे और क्वालिटी एजुकेशन में भेद आपको भी खत्म करेंगे थात्यों आप सभी इस बात से परिचित हैं कि किसी भी देश की प्रगति के लिए एजुकेशन नक्लिवर इंक्लुजिव होनी चाहिए बलकि इक्वीटेबल भी होनी चाहिए इसलिए आदेश टॉकिंग बुक्स और अडियो बुक्स जैसी तक्निक को शिक्षा का हिस्सा बना रहा है युनिवर्सल डिजाइन अफ लर्निंग यानि UDL पर आधारित दस हजार सब्दों की इंजिन साइन लेंग्वेज दिक्षिनेरी को भी विक्षित किया गया है असम के बिहु से लेकर भारत नाट्यम तक सांकेतिक भाषा हमारे हां सदियों से कला और संस्क्रित का हिस्सा रही है अब देश पहली बार साइन लेंग्वेज को एक सब्जक के रुपे पांठर क्रम का हिस्सा बना रहा है ताकि जिन मासुम बच्चों को इसकी विशेश जरूरत है वो किसी से पीछे नह रह जाए ये तक्नीक, दिव्यांग, युवाओं के लिए भी एक नई दुनिया का दिर्बान करेगी इसी तरह निपुण भारत अभ्यान में तीन वर्ष से आठ साल तक के बच्चों के लिए फाउंडेश्णल लिटरसी एंड निमरसी मिशन लॉंच किया गया है तीन साल के उम्र से ही सभी बच्चे अनिवार्य तह प्री स्कूल शिक्षा प्राप्त करें इस दिशा में जरूरी कदम उठाए जाएंगे इन सभी प्रयासों को हमें काफी आगे तक लेकर जाना है और इसमें आप सभी की विशेश करके हमारे शिक्षक मित्रों की भूमी का बहुत बड़ी महत्वपूर्ण है साथियों हमारे सास्त्रों में कहां गया है द्रष्टांतो नईव द्रष्टाह त्रिभूवन जठरे सद्गुरोहो ज्ञानदातों अर्थात फूरे ब्रह्मान में गुरू की कोई उपमा नहीं होती कोई बराबरी नहीं होती जो काम गुरू कर सकता है वो कोई नहीं कर सकता इसलिए आज देश अपने युवाओं के लिए सिक्षा से जुड़े जो भी प्रयास कर रहा है उसकी बागडोर हमारे इन सिक्षक भाई बहनों के हाई हाथों में है लेकिन तेजी से बदलते इस दोर में हमारे सिक्षकों को भी नई व्यवस्ताओं और तकनिकों के बारे में तेजी से शिखना होता है निष्ठा ट्रेणिंग प्रोग्रेम से इस ट्रेणिंग प्रोग्रेम के लिए तैयार कर रहा है निष्ठा 3.0 अब इस दिशा में एक और अगला कदम है और मैं इसे बहुत महत्वपूर का अदम मानता हूं हमारे टीचर जब कॉम्पिटेंसी बेस्ट टीचिंग आर्ट इंटिग्रेशन हाई और थिंकिंग और क्रियेटीव एंड क्रिटिकल थिंकिंग जैसे नए तौर तरीकों से परिचित होंगे तो भविश्य के लिए युव को और सहस्ता से गड़ पाएंगे अगया साथियों भारत के सिक्षकों में किसी भी ग्लोबल स्टेंडर पर खरा उतरने की चंता तो है साथी उनके पास अपनी विशेष पूझी भी है उनके विशेष पूझी यह विशेष ताकत है उनके भीतर के भारतिय समस्कार। और मैं आपको मेरे दो अनुभो बताना चाहता हूँ। मैं प्रधान मंतरी बन करके जब पहली बार भुटान गया, तो वहां का राजपरिवार हो, वहां के सासे की विवस्ता के लोग हो। बड़े गर्व से कहते थे, कि पहले हमारे यहां करीब करीब सभी टीचर्स भारत से आते थे, और यहां के दूर सुधी रिलाकों में पैदल जाकर के पढ़ाते थे, और जब इस शिक्षकों की बात करते थे, भुटान का राजपरिवार हो यहां वहां के शासक, बड़ा घर् हो करते, उनके आखों में चमक न जाराती थे, वैसे ही जब मैं साओधिय रिविया गया, और सायर साओधिय रिविया के किंग से जब बात कर रहा था, तो वो इतने गवरों से मुझे उल्लेक कर रहे थे, कि मुझे भारत के सिक्षक ने पढ़ाया है, मेरा सिक्षक भारत का अब देखिये, सिक्षक के प्रती, कोई भी व्यक्ति कहीं पर भी पहुंचे, उसके मन में क्या भाव होता है, साथियों, हमारे सिक्षक अपने काम को केवल एक पेशा नहीं मानते, उनके लिए पढ़ाना एक मानविय सम्वेदना है, एक पवित्र, पवित्र और नईतिक कर परतव्य हैं, इसलिए हमारे यहां सिक्षक और बच्चों के बीच, प्रोफेशनल रिस्ता नहीं होता, बलकि एक पारिवारिक रिस्ता होता है, और यह रिस्ता, यह सम्वन पूरे जीवन का होता है, इसलिए भारत के सिक्षक, दुनिया में जहां भी कहीं जाते हैं, अपन एक अलग चाप छोड़ते हैं, इस वज़र से आज भारत के युवाओं के लिए दुनिया में अपान संभावनाएं भी हैं, हमें आधुनिक एजुकेशन एको सिस्टिम के हिसाब से खुद तयार करना है, और इन संभावनाओं को आउसरों में बदलना भी हैं, इसके लिए हमें लगातार इनोविशन करते रहना होगा, हमें टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को लगातार रीडिफाइन और रीडिजाइन करते रहना होगा, जो स्पिरिट आपने अभी तक दिखाई है, उससे हमें अब और उंचाई देनी होगी, और होसला देना होगा, मुझे बताया गया है कि सिक्षक परवके इस अउसर पर आप आज से 17 सितंबर तक, 17 सितंबर हमारे देश में विश्व कर्मा जेनती गुरुप में बनाये जाता है, इस विश्व कर्मा अपने आप में निर्माता है, स्रुजनहार है, तो साथ तारिक से 17 तारिक तक, अलग-अलग विश्व पर वर्क्षप, सेमिनार, आयोजित कर रहे हैं, यह अपने आप में एक सरानिय प्रयास हैं, देश भर के इतने टीचर्स, एक्सपर्ट्स, और पॉलिसी मेकर्स, जब एक साथ मन्थन करेगे, तो इससे विचारों का एक नया अम्रित निकलेगा, और आज़ादी के अम्रित में इस अम्रित की एहमियत और नादा, कि इन सामुहिक मन्तन से राष्ट्रिय शिक्षा नीति को सफलता पुर्वक लागू करने वे भी काफी मदद मिलेगी, मैं चाहूंगा कि इसी तरह आप लोग अपने शहरों में, गावों में भी स्थानिय स्थर पर प्रयास करें, मुझे विश्वात है कि इस दिशा में सबके प्रयास, सबके प्रयास से देश के संकल्पों को नई गति मिलेगी, अमरित महुत्सों में देश ने जो लक्ष ताय किये हैं, उन्हें हम सब मिलकर हासिल करेंगे, इनी शुबकामनाओं के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुबकामनाई